Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. तो फ्रेंड्स आज है संडे, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं weekly current affairs. So friends हम लास्ट वीक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। सो शुरू से अंत तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा और पीडीएफ आप लोग को मिल जाएगा Telegram group से logicpathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी से आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स टोटल क्वेश्चन में से आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताइए कि लास्ट आपका टोटल क्वेश्चंस में से क्या स्कोर रहा है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, national constitution day was celebrated on which day. So यहाँ पे बात हो रही राष्ट्रीय संविधान दिवस की, ये किस दिन मनाया गया। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे अच्छे से ध्यान रखिएगा। ये दिन मनाया गया है कब? 26 नवंबर को। इसे देखिए संविधान दिवस भी कहते हैं हिंदी में। इस दिन हमारे इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसे अडॉप्ट किया गया था, यानी उसे अपनाया गया था कब? 26 नवंबर 1949 को। इसलिए 26 नवंबर को मनाते हैं संविधान दिवस। और अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन जो है हमारा उसे लागू कब किया गया था, तो ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। इसलिए फ्रेंड्स हर साल 26 जनवरी को कौन सा डे मनाया जाता है? आप सभी जानते हैं रिपब्लिक डे यानी गणतंत्र दिवस। ये दोनों इंपॉर्टेंट ईयर याद रखिएगा। Next question, a campaign named, जिसका नाम है water smart kid campaign, has recently started by which state government? So water smart kid जो कैंपेन है, अभी इस कैंपेन को किस राज्य सरकार ने शुरू किया? सो आंसर इज मेघालय। इसका मेन उद्देश्य क्या है कि वाटर कंजर्वेशन की जो इम्पोर्टेंस है उसको, उसके बारे में एक तरीके से जो यंग माइंड्स हैं, जो युवा हैं, उनको सेंसिटाइज बनाना, उनको इस बारे में समझाना। मेघालय की कैपिटल है शिलोंग, सीएम है कोनराड संगमा और यहाँ के गवर्नर हैं फागू चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country won Davis Cup 2023? So Davis Cup 2023 किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये टाइटल जीता है इटली कंट्री ने। और इटली ने जो है इसमें फाइनल में किसे डिफीट किया था? ऑस्ट्रेलिया को। डेविस कप जो चैंपियनशिप है इसका नाम पड़ा है ड्वाइट डेविस जूनियर के नाम पे, जो कि एक अमेरिकन पॉलिटिशियन और टेनिस प्लेयर थे। और इस कंपटीशन की शुरुआत कब से हुई थी? 1900। Next question, who has been elected as a next FICCI president? तो अगले जो फिक्की अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं उनका नाम है अनीश शाह। फिक्की की यहाँ बात करते हैं, federation of Indian chambers of commerce and industries की फुल फॉर्म है। स्थापना हुई इसकी 1927 में और फ्रेंड्स इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, national milk day was celebrated on which day? So बात करें यहाँ पे राष्ट्रीय दूध दिवस, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस की, कब मनाया जाता है? तो ये दिन मनाते हैं फ्रेंड्स 26 नवंबर को। 26 नवंबर को ही इसलिए मनाते हैं क्योंकि इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है डॉक्टर वर्गीस कुरियन की। ये पॉपुलरली जाने जाते थे father of the white revolution in India, also इन्हें मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो इन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी होती है इस दिन 26 नवंबर को, इसलिए इस दिन मनाया जाता है नेशनल मिल्क डे। सबसे पहली बार नेशनल मिल्क डे मनाया गया था 26 नवंबर 2014 को, सबसे पहली बार ये सेलिब्रेट किया गया था। अगला क्वेश्चन है, which country has permanently closed its embassy in India in November? तो अभी हाल ही में देखिए भारत में किस देश ने अपनी एम्बेसी को परमानेंटली रूप से क्लोज कर दिया, बंद कर दिया है? तो अभी हाल ही में अफगानिस्तान ने अपनी एम्बेसी को स्थायी रूप से बंद कर दिया है। एम्बेसी ने भारत में देखिए जो, भारत में जो तालिबान रूलर्स थे काबुल में और जो इंडियन गवर्नमेंट, इनका, इनको दोषी ठहराया इसके लिए कि भाई स्थायी रूप से रोकने के लिए, दबाव डालने के लिए काफ़ी इन्होंने ब्लेम किया है दोनों पे, और उसी के साथ चलते इन्होंने एम्बेसी को क्लोज़ कर दिया। नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन है which has become chair of International Sugar Organization for 2024 to lead the global sugar sector. So वे वैश्विक चीनी ने क्षेत्र का नेतृत्व करने के लिए 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष कौन सा देश बन गया है? तो इसका अध्यक्ष फ्रेंड्स बन गया है अभी इंडिया। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि ये जो अनाउंसमेंट हुई थी, ये सिक्सटी थर्ड जो काउंसिल मीटिंग हुई थी उसी दौरान जो है अनाउंसमेंट की गई। इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड में शुगर का सबसे बड़ा कंज्यूमर है और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का पूरे वर्ल्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India and which of the following sign a MOU to build a robust supply chain in support innovation in semiconductor. तो निम्नलिखित में से किसने एक मजबूत आपूर्ति श्रृंखला बनाने और सेमीकंडक्टर्स में इनोवेशन को सपोर्ट करने के लिए एक एमओयू साइन किया? तो ये एमओयू अभी इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में फ्रेंड्स साइन हुआ है। ये जो एमओयू साइन हुआ है ये यूरोपियन यूनियन इंडिया ट्रेड और टेक्नोलॉजी काउंसिल की मीटिंग हुई थी, उसी मीटिंग में इसको साइन किया गया। यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं फ्रेंड्स, इसको फॉर्मेशन हुई थी 1993 में और इसके मेंबर्स हैं 27। Next question, who became the first prime minister to fly indigenous light combat aircraft Tejas? So अभी देखिए स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान तेजस को उड़ाने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन बने? सो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बने हैं नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने तेजस एयरक्राफ्ट को फ्लाई किया है। ये जो एयरक्राफ्ट है इसे बेंगलुरु के में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स जो लिमिटेड एयरपोर्ट है वहाँ से इसने उड़ान भरी थी। He was accompanied by an Indian Air Force pilot, उनके साथ में एक इंडियन एयरफोर्स के पायलट भी थे। लेकिन तेजस को उड़ाने वाले प्राइम मिनिस्टर पहले कौन बने? नरेंद्र मोदी जी।
नेक्स्ट बात करते हैं, Rajkumar Kohli died away died at the age of 95, he was a renowned dash. Rajkumar Kohli कौन थे? तो ये थे फेमस फिल्म डायरेक्टर। इनकी जो पहली फिल्म उन्होंने डायरेक्ट की थी, प्रोड्यूस की थी, वो थी सपनी 1963 में। Next question, who has become the second youngest ever winner at the National Squash Championship 2023? तो राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में अब तक का दूसरा सबसे कम उम्र की विजेता कौन बन गई हैं? तो सबसे कम उम्र की विजेता बनी है Anahat Singh. Second youngest ever winner है, देखिए ध्यान रखिएगा, इन्होंने 15 ईयर की, अ, एज में ही ये वुमेंस टाइटल जीता है और सेकंड यंगेस्ट प्लेयर बनी। अगर बात करें इस टाइटल को जीतने वाली सबसे यंगेस्ट प्लेयर कौन है अभी तक की, उनका नाम है जोशना चिनप्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the ninth national level pollution response exercise was conducted by the dash. So जो नेट पोलेक, नेट पोलरेक्स एक्सरसाइज है देखिए, इसका हुआ है नाइन्थ एडिशन और ये एडिशन आयोजित किसके द्वारा किया गया था? तो इसको आयोजित किया था इंडियन कोस्ट गार्ड ने। तो ध्यान रखिएगा, सिंपली आपसे एडिशन पूछ सकते हैं और किसने कंडक्ट किया है ये पूछ सकते हैं। Next question, Asia's largest open air annual trade fair जो कि है बाली जात्रा स्टार्टेड इन डैश। ये एशिया का सबसे बड़ा ओपन एयर वार्षिक व्यापार मेला है बाली जात्रा, और ये मेला कहाँ पे शुरू हुआ है? कटक में। सो जो एनुअली ट्रेड फेयर है ये सेलिब्रेट करता है the glorious ancient maritime legacy of Orissa. Orissa की जो प्राचीन समुद्री विरासत है उसको ये सेलिब्रेट करता है ये मेला, और इसे इनॉग्रेट किया गया कटक में महानदी रिवर के बैंक यानी उसके तट पर, और 4 दिसंबर तक ये कंटिन्यू रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं, Hamfest 2023 has been inaugurated by union minister Devu Singh Chauhan in which state? So Hamfest देखिए इसे इनॉग्रेट किया देवू सिंह चौहान ने कौन से स्टेट में? तो अगर स्टेट की बात करें यहाँ पे आंसर होगा गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian state is going to celebrate the Hornbill festival in December? दिसंबर में कौन सा स्टेट जो है हॉर्नबिल फेस्टिवल को मनाने जा रहा है? मतलब स्टार्ट हो गया देखिए यहाँ पे ये फेस्टिवल, और ये स्टार्ट हो गया है नागालैंड स्टेट में। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है कब तक कंटिन्यू रहेगा? 10 दिसंबर तक। और ये फेस्टिवल नागालैंड का जो रिच कल्चर और हेरिटेज है उसको ये सेलिब्रेट करता है। इस बार इस फेस्टिवल का ट्वेंटी थर्ड ईयर जो है सेलिब्रेट किया जा रहा है। Next question, geographical indication registry has recently got a GI tag to the saffron spice of Kishtwar district. तो किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट कौन से इंडियन स्टेट या यूटी में लोकेटेड है? अभी यहाँ के देखिए केसर मसाले को मिला है जीआई टैग, और ये लोकेटेड है कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में।
अगला question, in which state and which district India's largest tiger reserve is about to be operational? Bharat का सबसे बड़ा टाइगर जो रिजर्व है किस राज्य और किस ज़िले में चालू होने जा रहा है? तो ये चालू होने जा रहा है मध्य प्रदेश के दमोहा डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि दो जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उनको मर्ज करके एक लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व यहाँ पे क्रिएट कर करने जा रहे हैं। तो कौन-कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मर्ज होंगी? एक है Naruadehi wildlife sanctuary and second है Rani Durgavati wildlife sanctuary. Next question है, national pollution control day is was celebrated on which day? So बात करते हैं यहाँ पे राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस की, कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया है सेकेंड ऑफ दिसंबर को। इस दिन भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी सेकेंड ऑफ दिसंबर 1984 को, और जिन लोगों ने भोपाल गैस त्रासदी में अपनी जान गंवाई थी उनको याद करने के लिए ये दिन ऑब्जर्व करते हैं। इसमें गैस लीक हुई थी, इसकी वजह से लोगों की जान गई थी और उस गैस का नाम याद रखेंगे मिथाइल आइसोसाइनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Andry Rajoelina re elected as a president of which country? So यहाँ पे बात करें एंड्री राजोलिना की, किस देश के पुनः ये राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये अगेन राष्ट्रपति बने हैं मेडागास्कर कंट्री के। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे ये लोकेटेड है, ये आइलैंड है मेडागास्कर का। कैपिटल है यहाँ की Antananarivo. Next question, which become the first South Asian country to register same sex marriage? तो अगर बात करें समलैंगिक विवाह को पंजीकृत करने वाली जो पहली साउथ एशियन कंट्री बनी, कौन सी बनी है? Answer is Nepal. Nepal की बात करें, इंडिया की नेबरिंग कंट्री है, कैपिटल है यहाँ की काठमांडू, करेंसी है नेपालीज रुपी, प्राइम मिनिस्टर हैं पुष्प कमल दहल और प्रेसिडेंट हैं रामचंद्र पौडेल। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, where is the COP twenty eight summit being organised? So जो कॉप ट्वेंटी एट समिट है कहाँ पे आयोजित किया जा रहा है? तो ये समिट हो रहा है कहाँ पे? दुबई में। और ये जो समिट है देखिए कॉप ट्वेंटी एट, इसको एक और नाम से जानते हैं twenty eight United Nations climate change conference, इस नाम से भी पूछ सकते हैं। और ये समिट कब तक चलेगा? ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, anganwadi protocol for divyang children is launched by which ministry? दिव्यांग बच्चों के लिए जो आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल है इसे शुरू किया है किसने? तो फ्रेंड्स इसे शुरू किया है ministry of women and child development ने। और इसकी मिनिस्टर कौन है? तो वुमेन चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री की मिनिस्टर हैं स्मृति जुबिन ईरानी। उन्होंने ही इस प्रोटोकॉल को जो है लॉन्च किया है। उन्होंने मेंशन किया है कि जो दिव्यांग प्रोटोकॉल है ये हर एक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसमें हेल्प करेगा, जिसमें स्पेशल एजुकेशन, न्यूट्रिशन नीड, इन सभी को सपोर्ट किया जाएगा।
Next question, recently the cabinet has approved a central sector scheme to provide drones to which group? हाल ही में कैबिनेट ने किस समूह को ड्रोन उपलब्ध कराने के लिए केंद्रीय क्षेत्र की योजना को मंजूरी दी है? तो ये ड्रोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को और इन्हें 2023 से 2026 तक जो है 15,000 जो है ग्रुप्स को चूज़ किया जाएगा जिन्हें ड्रोन्स दिए जाएंगे। इन ड्रोन्स को काफ़ी अलग-अलग तरह से यूज़ भी किया जा सकता है, जैसे ये फार्मर जो है अपनी नीड्स के, अ, जिन जितनी मतलब उनको इस्तेमाल है उन, उसके, अ, या अपनी खेती की ज़रूरतों के लिए वो इन ड्रोन्स को रेंट पर भी दे सकते हैं। तो इसका प्रावधान भी इसके तहत किया जाएगा। नेक्स्ट बात करें, who has become the prime minister of Dutch, तो अभी डच के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? The answer is Geert Wilders. Next है, vice president Jagdeep Dhankhar inaugurated which edition of global Ayurveda festival at Thiruvananthapuram in Kerala. So अब ये कि यहाँ पे क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ग्लोबल आयुर्वेदा फेस्टिवल को इनॉग्रेट किसने किया? आंसर होगा जगदीप धनखड़। कहाँ पे किया गया? केरल स्टेट में। और एडिशन कौन सा है इसका? ये फिफ्थ एडिशन। थीम क्या है इसकी? Emerging challenges in health care and a resurgent Ayurveda. तो हेल्थ केयर में देखिए आयुर्वेदा का क्या इम्पैक्ट है, इसको एक्सप्लोर किया गया है इस फेस्टिवल के दौरान। नेक्स्ट देखिए, which technology has been introduced by Indian Railway to prevent accident caused by elephants on railway track. Railway track पर एलिफेंट्स के कारण होने वाले जो एक्सीडेंट्स होते हैं उनको रोकने के लिए इंडियन रेलवे ने जो अभी एक टेक्नोलॉजी को शुरू किया है उसे नाम दिया है गजराज सुरक्षा। तो इसका मेन उद्देश्य यही होगा, ट्रेन एक्सीडेंट्स के कारण जो एलिफेंट्स की डेथ हो जाती है उन एलिफेंट्स की डेथ को रोकना, एलिफेंट्स को बचाना ही इसका मेन उद्देश्य रहेगा। इसमें एआई बेस्ड एल्गोरिथम और ऑप्टिकल फाइबर जो केबल्स हैं उनको यूज़ किया जाएगा उनके नेटवर्क को। Next question, name the American diplomat and Nobel winner जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है at the age of hundred years. तो इनका नाम क्या है जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है? The answer is Henry Kissinger. Henry Kissinger को नोबेल प्राइज़ मिला था 1973 में और इन्हें मिला था नोबेल पीस प्राइज़, जो कि जॉइंटली इन्हें मिला था किसके साथ? वियतनाम के ली डक थो के साथ। तो इन्होंने और हेनरी मिलके इनको मिला था 1973 में Nobel peace prize. Next question देखिए, which state won the gold medal in the thirteenth senior men's national hockey championship. So अभी तेरहवीं जो सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप है उसमें किस स्टेट ने स्वर्ण पदक जीता? तो गोल्ड मेडल जीता है इसमें पंजाब ने। पंजाब ने जो है इसमें किसे हराया था फाइनल में? हरियाणा को। और फाइनल मैच खेला गया था major Radhakrishnan hockey stadium Chennai में।
Next question, who take oath as a prime minister of New Zealand? तो न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ किसने ली? The answer is Christopher Luxon. New Zealand के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं ये, और इनको जो शपथ दिलाई है यहाँ की गवर्नर जनरल सिंडी किरो के द्वारा उनको शपथ दिलाई गई। न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन और करेंसी है New Zealand dollar. Next question है, which of the following countries have agreed to resume the trilateral leaders summit? तो कौन सा देश त्रिपक्षीय नेता शिखर सम्मेलन को फिर से शुरू करने पर सहमत हुआ है? तो इसे फिर से शुरू करने पर सहमत हुए हैं China, Japan and South Korea. तो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में और ये आपस में एक दूसरे की मदद करेंगे, जैसे कि people to people exchange, trade, technology, public health, sustainable development, security. So आपस में तीनों कंट्रीज एक दूसरे की जो है इसमें सहयोग करेंगे, उन्हें मदद करेंगे। Next question, which edition of India water impact summit was organised? So अभी भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया था? तो अभी रिसेंट हुआ था इसका फ्रेंड्स एट्थ एडिशन। और इस समिट की जो थीम रही थी वो भी याद रखेंगे, development vis a vis land, waters and rivers. Next है the Ayurveda Gyan Naipunya initiative has been launched by dash. तो ये जो आयुर्वेदा ज्ञान नैपुण्य पहल है, इस पहल को शुरू किया है Central Council for Research in Ayurveda Ayurvedic Science के द्वारा। अब इसको क्यों शुरू किया गया है देखिए इनिशिएटिव को, तो इसे शुरू किया है जो आयुर्वेदा का क्षेत्र है उसमें फिजिशियन जो वर्क कर रहे हैं उनके लिए, उनके लिए जो है इस पहल को शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Janman scheme is related to which field? तो पीएम जो जनमन योजना है ये योजना संबंधित है किससे? ट्राइबल पॉपुलेशन से। इसकी फुल फॉर्म क्या है देखिए, इसकी पूरा नाम है प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान। इस अभियान की घोषणा जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर खुंती से जो है की गई थी। इसमें जैसे बेसिक फैसिलिटीज़ जैसे कि sanitation, cleanness, safe drinking water, health and nutrition, improving education etcetera, तो ये जितनी भी बेसिक फैसिलिटी हैं उनको एनहेंस करने में यहाँ से मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, मिशन दक्ष को किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? सो मिशन दक्ष शुरू किया जाएगा बिहार सरकार के द्वारा। ये जो है फर्स्ट दिसंबर से मिशन शुरू हो जाएगा और इसमें जो स्कूलों में देखिए अपनी पीयर्स अपने साथियों से पीछे छूट चुके हैं बच्चे, उनके लिए जो है उनको आगे बढ़ाने के लिए जो वीकेस्ट स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर ध्यान अटेंशन करने के लिए मिशन दक्ष को शुरू किया गया है।
Next question, the 2023 Booker Prize has been presented to dash. 2023 का जो देखिए जो बुकर प्राइज़ है ये जीता है किसने? पॉल लिंच ने। और पॉल लिंच को ये प्राइज़ मिला है उनके नोवेल, नोवेल का नाम ज़रूर याद रखेंगे, प्रॉफिट सॉन्ग के लिए। पॉल लिंच जो है पुरस्कार जीतने वाले पहले आयरिश राइटर हैं। देखिए इनसे पहले जो सबसे पहली बार किसी आयरिश राइटर ने ये अवार्ड जीता था उनका नाम था एना बर्न्स। इन्होंने जीता था 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World AIDS Day was celebrated on which day? तो विश्व एड्स दिवस मनाया गया है कब? फर्स्ट ऑफ दिसंबर को। इस दिन देखिए लोगों को अवेयर किया जाता है against the spread of H I V infection. तो एच I V infection के बारे में लोगों को देखिए इस दिन जागरूक किया जाता है। सबसे पहली बार वर्ल्ड एड्स डे ऑब्जर्व किया गया था 1988 में और इसकी इस बार की थीम रही लेट कम्युनिटीज़ लीड। अगला क्वेश्चन है, where is the fortieth coast guard commanders conference being held? तो ये जो, अ, सम्मेलन हुआ है इसका आयोजन किया गया कहाँ पे? नई दिल्ली में। और इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1978 में। Next question, Asia Pacific money laundering workshop is hosted by which ministry? तो जो एशिया प्रशांत मनी लॉन्ड्रिंग कार्यशाला है इस कार्यशाला का आयोजन किया है किसने? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने। इसका मेन उद्देश्य क्या था इस वर्कशॉप को कराने का? To discuss the cases related to money laundering and terrorist financing. तो जो भी इनसे रिलेटेड केसेस हैं उनको डिस्कस करना जो है इसका मेन उद्देश्य था। Next question, the century year celebration of Kaivalya Dham has been inaugurated by whom? Kaivalya Dham के शताब्दी वर्ष समारोह का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो फ्रेंड्स ये उद्घाटन किया है इंडिया की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने। ये जो इवेंट था इसे ऑर्गेनाइज किया गया था कैवल्य धाम संस्थान के द्वारा। कैवल्य धाम जो है ये पूरे वर्ल्ड में जितने भी योगा लीडिंग योगा इंस्टीट्यूट है उनमें से सबसे उन जो भी पुराने लीडिंग योगा इंस्टीट्यूट उनमें से एक है। इसकी शुरुआत 1924 में स्वामी, अ, कुवलयानंद के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनियन कैबिनेट ने अभी प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण अन्न योजना स्कीम है उसे कितने सालों के लिए बढ़ा दिया है? तो इस स्कीम को जो है अभी 5 साल के लिए एक्सटेंड किया गया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत की गई थी 2020 में as a Covid nineteen pandemic relief के दौरान, जिसमें फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई। तो इसी पर्पज़ से 2020 में इस योजना को शुरू किया गया था।
Next question, in which state India's first telecom centre of excellence is going to be set up? तो इंडिया का जो पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र है ये स्थापित किया जा रहा है कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। इस केंद्र का, इस सेंटर का मेन पर्पस ये होगा कि किस तरह से हम एआई को 5G से कनेक्ट कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं और कैसे हम इंडिया में 6G को लाना कैसे आसान होगा। इसी, इसी उद्देश्य से ये जो प्रोजेक्ट है इंडिया का जो पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है, इसे सेटअप किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched an unique Amma bank scheme? तो जो अम्मा बैंक योजना है, इस योजना को शुरू किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। इसका बैंक, इस बैंक का मेन पर्पस क्या है कि उन सभी गाँव में जहाँ पे एक सिंगल बैंक भी नहीं है, देखिए वहाँ पे बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करना ही इसका मेन उद्देश्य है। Next question, who has received the UNHRC's prestigious Nansen award? तो जो प्रतिष्ठित नानसेन पुरस्कार है, ये पुरस्कार अभी प्राप्त हुआ है अब्दुल्ला मीर को। अब्दुल्ला मीर एक जर्नलिस्ट और सोमालिया के फॉर्मर रेफ्यूजी हैं। उन्होंने देखिए youth educational hub, refugee youth educational hub जो है उसे सेट किया था। और फ्रेंड्स उन्होंने रेफ्यूजी एजुकेशन, जो रेफ्यूजी की जितनी भी एजुकेशनल नीड्स हो गई या बुक डोनेशंस को प्रमोट करना, ये सब जो भी उन्होंने वर्क की उसी के लिए उनको दिया गया है ये ऑनर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who was honoured with WISE award for education? तो जो वाइज अवार्ड है ये अभी हाल ही में किसे मिला है? सफ़ीना हुसैन को। सो, एजुकेशन में जो उनका आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन रहा है उसके लिए ये ऑनर दिया गया। वाइज प्राइज जो है इसकी शुरुआत हुई थी 2009 में और किसने करी थी? कतर फाउंडेशन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकोर वाट टेम्पल जो कि अभी रिकग्नाइज़ किया गया है इसे eighth wonder of the world के रूप में, ये कौन सी कंट्री में सिचुएटेड है? तो अंकोर वाट टेम्पल जो है ये सिचुएटेड है आपका कहाँ पे? कंबोडिया में। Next question, which country's newly elected government जिसने अभी स्मोकिंग बैन जो डिसीज़न है, जो फैसला था स्मोकिंग बैन का, उसको रद्द कर दिया है। तो ये फैसला रद्द किया है अभी न्यूजीलैंड जो है गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिजीनियस टैंक जो कि इसका नाम है Zorawar is deployed developed by which institute? तो जो जोरावर टैंक है इसको डेवलप किया है अभी किसने? डीआरडीओ ने, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने। डीआरडीओ की स्थापना हुई 1958 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और प्रेसिडेंट हैं समीर वी कामत।
Next question, name the measles and rubella vaccine which has been launched by vaccine maker Indian Immunological for children. तो खसरे और रुबेला की जो भी वैक्सीन देखिए लॉन्च हुई है उसका नाम क्या है? तो इसे नाम दिया है मावेला। नेक्स्ट है, इंडिया का पहला स्लॉथ बियर रेस्क्यू सेंटर कौन से स्टेट में लोकेटेड है? तो भारत का पहला जो स्लॉथ भालू बचाव केंद्र है ये आपका लोकेटेड है कर्नाटक स्टेट में। Next question, which bank has been appointed former NABARD chairman Harsh Kumar Bhanwala is an additional independent director? तो हर्ष कुमार भानवाला जो हैं ये अभी एडिशनल इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बने हैं किस बैंक के? H D F C bank के, और तीन सालों के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। H D F C bank की स्थापना हुई अगस्त 1994 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में और सीईओ कौन है? Shashidhar Jagdishan. Next question, who received the P R S I national award for outstanding contribution to health care communication? तो अभी हेल्थ केयर कम्युनिकेशन में उत्कृष्ट योगदान के लिए जो P R S I national award है ये अवार्ड जीता है सुगंधी सुंदराज ने। नेक्स्ट है the Khelo India Para Games 2023 logo and mascot जिसका नाम है उज्ज्वला, इसे भी न्यू दिल्ली में लॉन्च किसने किया? तो लोगो ये मैस्कॉट का नाम ज़रूर ध्यान रखेंगे उज्ज्वला, और इसे अभी लॉन्च किया है स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग सिंह ठाकुर ने। कहाँ पर किया है? तो आंसर होगा न्यू दिल्ली में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। तो आज हमने इस वीडियो में कवर करे हैं टोटल 52 क्वेश्चंस। अब आप हमें बताइए कि आपका 52 क्वेश्चंस में से क्या स्कोर रहा है। तो इसी के साथ Weekly Current Affairs की वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। Thank you so much for watching this video.